इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कि Biodiversity और Sustainable Development क्या है। तो Biodiversity मतलब जो variety of life on earth including plant and animal species, तो इसे हम कहते हैं Biodiversity, ठीक है। और Sustainable Development का मतलब होता है कि development that meet needs of the present without compromising the ability of future generation to meet their own needs, ठीक है। ये होता है Sustainable Development। मतलब कि भाई Sustainable Development, आप डेवलपमेंट इस तरीके से करो कि भाई आज, आज का जो ज़रूरत है उसको तो आप पूरा कर सको, लेकिन फ्यूचर में जो प्रॉब्लम्स है उसको पैदा करके नहीं, ठीक है। फ्यूचर को भी एक तरह से सेव करते हुए आज के चीज़ों को आप चलाओ, ठीक है, आज के ज़रूरतों को पूरा, पूरा करो, तो इस तरह से आप डेवलप करो। तो इस तरह का डेवलपमेंट को हम क्या करेंगे, क्या कहेंगे, Sustainable Development। अब जानते हैं डाइवर्सिटी जो है उसके टाइप्स क्या क्या हैं। तो पहला आता है जेनेटिक क्या बोलते हैं, जेनेटिक डाइवर्सिटी, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो जीन्स है उसमें वेरिएशन होता है विद इन स्पीसीज, ठीक है। तो ये होगा आपका जेनेटिक डाइवर्सिटी। स्पीसीज डाइवर्सिटी में क्या होता है कि variety of different species within an ecosystem, मतलब एक ही इकोसिस्टम के अंदर में कई सारे डिफरेंट स्पीसीज होते हैं, उस स्पीसीज डाइवर्सिटी। फिर एक होता है आपका इकोसिस्टम डाइवर्सिटी, ये दिखाता है कि variety of different ecosystem on earth, ये क्या क्या चीज इंक्लूड करता है, जैसे आपका फॉरेस्ट हो गया, ओशियन हो गया, ग्रासलैंड हो गया, ठीक है। तो ये चीज हो गया आपका इकोसिस्टम डाइवर्सिटी। अब Biodiversity और Sustainable Development को लेके क्या क्या इश्यूज हैं, तो पहला है आपका हैबिटेट लॉस। हैबिटेट लॉस में क्या हो रहा है कि भाई जो, जो क्या बोलते हैं उनका जो एनवायरनमेंट है, जो, जो रहवास है जहाँ पे रहते हैं वो, ठीक है, वो खत्म हो रहा है, ठीक है। इसके वजह से क्या हो रहा है कि जो Biodiversity है उसको एक तरह से खतरा पहुंच रहा है। अब इसके पीछे जो कारण है वो क्या है, ह्यूमन एक्टिविटीज। अब ह्यूमन एक्टिविटीज क्या है, वही डिफॉरेस्टेशन, अर्बनाइजेशन, एग्रीकल्चर। दूसरा है क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज कैसा हो रहा है ये भी आपको पता है भाई, फॉसिल फ्यूल ज़्यादा जल रहा है ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से, जिससे क्लाइमेट चेंज हो रहा है और एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हो रहे हैं, ये हो गया आपका, ठीक है। फिर तीसरा है over exploitation of nature resources. भाई नेचर रिसोर्सेज का ओवर एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, चाहे वो माइनिंग के जरिए हो, ओवर फिशिंग के जरिए हो या डिफॉरेस्टेशन के जरिए हो। इन्वेसिव स्पीसीज का आना कि भाई जैसे बाहरी जो प्रजाति के जो स्पीसीज हैं वो आके यहाँ पे जो नेटिव स्पीसीज है उसको ख़त्म कर रहे हैं, ठीक है। अब क्या क्या स्ट्रेटेजीज है जिससे हम Biodiversity कंजर्वेशन कर सके और Sustainable Development कर सके, तो पहला है हैबिटेट प्रोटेक्शन। भाई जो, जो जीव जंतु जहाँ पे रह रहे हैं उनके आवास को सुरक्षित करें, उनके हैबिटेट को प्रोटेक्ट करें। दूसरा है सस्टेनेबल एग्रीकल्चर कि भाई आप जैविक खाद का इस्तेमाल करें, ठीक है, ताकि आपका जो सॉइल हेल्थ है वो आ, आ, अच्छा रहे, मजबूत रहे, है ना। फर्टिलाइजर, केमिकल फर्टिलाइजर है उसका यूज़ कम करें या यूज़ ना ही करें। तीसरा है रिन्यूएबल एनर्जी के यूज़ करें, मतलब भाई जो फॉसिल फ्यूल है उसका इस्तेमाल मत करें और जो रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स है उसका इस्तेमाल करें, सोलर सेल या सोलर, सोलर एनर्जी का इस्तेमाल करें, विंड एनर्जी का इस्तेमाल करें। Biodiversity कंजर्वेशन में क्या है कि भाई आप जो इकोसिस्टम का जो हेल्थ है उसको प्रिजर्व करें ताकि एक तरह से जो Biodiversity है वो मेंटेन रहे। चौथा है Sustainable Development, वही कि भाई जैसे अगर आप डेवलपमेंट कर रहे हो तो इस तरीके से डेवलपमेंट ना करें कि भाई फ्यूचर में कोई परेशानी हो जाए, ठीक है। तो आज का नीड को पूरा करो लेकिन फ्यूचर को भी देखते हुए, फ्यूचर को भी सेफ रखे हुए, तो इस तरह से डेवलपमेंट आप देखिए, तो इसे हम कहते हैं Sustainable Development, ठीक। तो इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।